अध्याय सोले दैवित था आसुरी सभाव जोब विहींता, भद्रता, लज्जा, संकल्व, तेज, शमा, धैर, पवित्रता, ईश्या तथा सम्मान के विलाशा से मुक्ती ये सारे दिव्य गुण हैं जो दैवी प्रकृति से संपन्न देवतुल्य पुरुषों में पाए जाते हैं हे प्रता पुत्र, दंब, दर्प, अभिमान, प्रोज, खठोरता तथा ज्यान की आसुरी सभाव वालों के गुण हैं दिव्य गुण मोक्ष के लिए नुकूल हैं और आसुरी गुण बंधन दिलाने के लिए हैं हे पाण्डु पुत्र, तुम चिंता मत करो, क्योंकि तुम दैवी गुणों सयुक्त होकर जन्मे हो। हे प्रता पुत्र, इस संसार में सरजित प्राणी दो प्रकार के हैं, दैवी तथा आसुरी, मैं पहले ही विस्तार से तुम्हें दैवी गुण बतला चुका हूँ, उचित आचरण और नहीं सत्य पाया जाता है। वे कहते हैं कि यह जगत मिठ्या है, इसका कोई आधार नहीं है और इसका नियमन किसी इश्वर द्वारा नहीं होता। उनका कहना है कि यह कामेच्छा से उत्पन होता है और काम के तरिक कोई अन्यकारण नहीं है। ऐसे निश्कर्षों का अनुगमन करते हुए आसुरी लोग जिन्होंने आत्मज्ञान खो दिया है और जो बुद्धी हीन है ऐसे नुपयोगी एवं भयावैकार्यों में प्रवत्त होते हैं जो संसार का विनाश करने के लिए होता है। कभी ना संतुष्ट होने वाले काम का आश्रे लेकर तथा गर्व के मद एवं मिथ्य प्रतिष्ठा में डूबे हुए आसुरी लोग इस तरह मोगरस्त होकर सदैव शनभंगुर वर्स्तों के द्वारा अपविस्ट्र कर्म का व्रत लिये रहते हैं। उनका विश्वात है कि इंद्रियों की तुष्टी ही मानव सब्यता की मूल आवश्यक्ता है। इसका कार मरण काल तक उनको अपार चिंता होती रहती है। वे लाखों इच्छाओं के जाल में बंद कर तथा काम और क्रोध में लीन होकर इंद्यत्रिक्ती के लिए वैद्धं से धन संग्रह करते हैं। आसुरिव्यक्ती सोचता है आज मेरे पास इतना धन है और अपनी योजनाव से मैं और अधिक धन कमाऊंगा। इस समय मेरे पास इतना है किन्तु भविष्य में यह बढ़कर और अधिक हो जाएगा। वह मेरा शत्रु है और मैंने उसे मार दिया है और मेरे अन्य शत्रु भी मार दिये जाएंगे। मैं सभी वस्तु का स्वामी हूँ, मैं भोगता हूँ, मैं सिद्ध शक्ति मान तथा सुखी हूँ, मैं सबसे धनी व्यक्ति हूँ और मेरे आजपास मेरे कुलीन संबंदी हैं, कोई अन्य मेरे समान शक्ति मान तथा सुखी नहीं हैं, मैं यग्य करूँगा, दान दूँगा और इस तरह आनंद मनाऊंगा इस प्रकार ऐसे व्यक्ति अज्यानवश मोह ग्रस्त होते रहते हैं। मिध्याहंकार, बल, दर्प, काम तता क्रोज से मोहित होकर आसुरी व्यक्ति अपने शरीर में तता आन्यों के शरीर में सित्भगवान से ईश्या और वास्तविक धर्म की निंदा करने लगते हैं। जो लोग इरिशालू तता क्रूर हैं और नराधम हैं, उन्हें मैं निरंतर विभिन आसुरी योनियों में भवसागर में डालता रहता हूं। हे कुंति पुत्र ऐसे व्यक्ति आसुरी योनि में बारंबार जन्म ग्रहन करते हुए कभी भी मुझ तक पहुच नहीं पाते। वे धीरे धीरे अत्यंत अधम गति को प्राप्त होते हैं। इस नरक के तीन द्वार हैं, काम, क्रोध तथा लोग। प्रत्येक बुद्धिमान व्यक्ति को चाहिए कीने त्याग दे क्योंकि इनसे आत्मा का पतन होता है। धेकुंति पुत्र जो व्यक्ति तीन तीनो नरक द्वारों से बच पाता है, वे आत्म साक्षात कार के लिए कल्यान कारी कारे करता है। और इस प्रकार क्रम्ष है, परमगति को प्राप्त होता है। जो शास्त्रों के आदेशों की अभेलना करता है और मन माने धंग से कारे करता है उसे ना तो सिध्धी ना सुख नहीं परमगती की प्राप्ती हो पाती है अतेव मनुष्य को यह जानना चाहिए कि शास्त्रों के विधान के नुसार क्या कर्तव्ग्य है और क्या अकर्तव्ग्य है उसे ऐसे विधी विधानों को जानकर कर्म करना चाहिए जिससे वे क क्रम शेह उपर उठ सके।